Hello guys, welcome back to my new videos में बात करने वाले हैं हम BANK NIFTY के बारे में कि कल की क्या प्लानिंग रहनी चाहिए। आज का दिन उतना अच्छा था नहीं, मार्केट ने अच्छे टारगेट नहीं दिए। मॉर्निंग में बस एक बढ़िया मूव मिला था, उसके बाद मार्केट एकदम से साइडवेज हो गया। बहुत सारे लोगों का आज एसएल कटा होगा क्योंकि जो कल की रैली मिस किए होंगे, इतना शानदार जो कल रैली आया था, और जिन लोगों ने कल लॉस किया होगा वो चाह रहे होंगे कि आज भी रैली आएगी, आज भी पैसा बनेगा, बट एज सच ऐसा नहीं हुआ और मार्केट ने आज बहुत सारे स्टॉप लॉस उड़ाए होंगे या लोगों का लॉस कराया होगा। क्यों? क्योंकि मार्केट साइडवेज था। अब बात कर लेते हैं हम कि हमारे मेंबर्स का प्रॉफिट क्या बना एंड आप लोग को मैंने ट्रेड क्या दिया। तो ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है। सबसे पहले मैं बोलूंगा गाइस 1.6 के सब्सक्राइबर वाला ही टेलीग्राम ज्वाइन करिए, अदरवाइज आप कहीं गलत जगह ज्वाइन कर रहे हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। मैंने आप लोग को पहला स्कैल्पिंग दिया था 45,700 के नीचे मॉर्निंग टाइम में, जिसमें 50 पॉइंट बने थे। उसके बाद हमारे मेंबर्स के प्रॉफिट, हालांकि आज ज़्यादा लोग एक्टिव नहीं थे या ज़्यादा लोगों ने ट्रेड नहीं किया because market अच्छा नहीं था, बट मॉर्निंग में एक बढ़िया मूव मिला था, मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर आप देख सकते हो बढ़िया प्रॉफिट है, बढ़िया प्रॉफिट है। Nifty का ट्रेड एग्जीक्यूट ही नहीं हुआ क्योंकि ट्रिगर नहीं हुआ। Nifty का ट्रेड एग्जीक्यूट ही नहीं हुआ आज। और BANK NIFTY का ये जो स्कैल्पिंग था यहाँ पे 50 पॉइंट के आसपास का कुछ मूव हमें देखने को मिला। अब पॉइंट आ जाता है कि आप, आपको एक और ट्रेड दिया था मैंने, अब पुट साइड में एक और ट्रेड था, निकलने दो, okay okay okay, wait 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 wait, कहाँ पर था ये था 46,225 के, नहीं नहीं ये नहीं था, डाउन साइड का ही मैंने एक और स्कैल्प आपको दिया था 50 पॉइंट के आसपास का, कहाँ चला गया, वेट अ मिनट, ये देख सकते हो 46,090 के नीचे पुट साइड स्कैल्पिंग, जिसमें 60 पॉइंट का मूव आया था इंडेक्स के ऊपर। ज़्यादा कुछ नहीं बना, इंपॉर्टेंट ये। लेकिन अगर आप यहाँ पिन कमेंट पे जाओगे और कल का हमारा ट्रेड देखोगे BANK NIFTY का, तो भैया BANK NIFTY में कल 318 का प्रीमियम 600 गया था, ठीक है। उससे पहले वाला देखोगे तो 400 का प्रीमियम 700 गया था। प्रूफ आपके सामने है, स्क्रीनशॉट जाके देख लो और चार्ट को मिला लेना, ठीक है। उससे पहले अगर आप देखोगे तो आफ्टर 1 पीएम ट्रेड 478 का प्रीमियम 650, उससे पहले का Nifty का ट्रेड 140 का प्रीमियम 188। तो ये भी ट्रेड मैंने ही दिए है। मार्केट अगर मूव नहीं कर रहा है तो कोई इसमें हेल्प नहीं कर सकता है। अब बात करेंगे, मॉर्निंग में एक बढ़िया सा मूव मिला था लेकिन कैप्चर नहीं कर पाया लोगों ने। मैंने अपने मेंबर्स को बढ़िया सा मूव बताया था जिसमें ये पूरा कैप्चर होना चाहिए था मॉर्निंग में। 200-250 पॉइंट की ट्रेड थी, मैंने तो आप लोगों को तो काफ़ी नीचे ट्रेड प्लान करवा के दी थी, लेकिन सबसे पहला काम होता है मेरा मेंबर्स को ट्रेड देना। यहाँ पर आपका अच्छा बनता जो मैंने आप लोग को ट्रेड दिए जिसमें 50 पॉइंट बने, मेरी उम्मीद उसमें थी कि मार्केट हमारा पुल बैक लिया, रिवर्सल लिया, ये जो कैंडल है ना, मुझे चाहिए था कि ये हमारा यहाँ तक मार्केट आए, ठीक है, और जो मार्केट ने ऐसा नहीं करके दिया, इसलिए मैंने आप लोग को यहाँ पर ट्रेड दिया था। और यहाँ से अगर यहाँ आता तो और 100 पॉइंट आपको मिल जाते आराम से। हमारी जो 50 पॉइंट की ट्रेड आपको जो दी थी वो 100 पॉइंट से ऊपर की हो जाती। ये मेरा था व्यू, लेकिन ये कर गया रिवर्सल, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, 50 पॉइंट तो मिले, कुछ तो मिला। उसके बाद मार्केट ने एक बढ़िया अपसाइड मूव दिखाया, लेकिन मैंने यहाँ पर नहीं लिया क्योंकि हमारा व्यू था डाउन साइड का कि वापस आए मार्केट तब मज़ा आएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ये हमारा साइडवेज मार्केट, ये हमारा साइडवेज मार्केट, ये हमारा साइडवेज मार्केट। अब लोगों ने लॉस कैसे किया होगा, जिन्होंने ये मिस किया, जिन्होंने ये मिस किया, वो ऐसे टाइम में फंसे होंगे। उन्होंने क्या देखा होगा, चलो एक कैंडल ग्रीन बनती है, चलो यहाँ पर हम कर लेते हैं बाय, और टारगेट होगा डे हाई। गया डे हाई, लेकिन किस तरीके से गया, कितने टाइम में गया, प्रीमियम डिके हो गया। और जैसे ही यहाँ पे देखो बढ़िया फॉल मार्केट में, तो लोग गए होंगे यहाँ पर पुट के अंदर, मार्केट हो गया साइडवेज, फिर से लॉस। उसके बाद वापस से मार्केट ने ये हाई को निकाला, डे हाई को निकाला, जैसा कि आप दे सक, देख सकते हो, ये इसको हाई निकाला। ये कैंडल में तो कोई ले नहीं पाया होगा, तो लोग गए होंगे इस कैंडल में बाय करने के लिए। मार्केट ने वापस से रिवर्सल, लोगों का फिर से लॉस कट चुका है। तो इस तरीके से आज हुआ होगा बढ़िया अच्छे खासे लोगों का लॉस। लेकिन जिसने ओवर ट्रेडिंग की होगी, बस उसका जो लिमिट में ट्रेड करके गया होगा, लॉस हुआ भी होगा तो वो कंट्रोलेबल है, लेकिन जो ओवर ट्रेड करते हैं उनका लॉस कंट्रोल कंट्रोल में नहीं आता और फिर वो बड़े लॉसेस कर जाते हैं। अब कल की हमारी प्लानिंग किस तरीके से होनी चाहिए वो हम थोड़ा सा नज़र डाल लेते हैं। यहाँ पर एक बार मैं पंद्रह मिनट का चार्ट लगाना चाहूँगा BANK NIFTY के ऊपर एंड देखना चाहूँगा क्या शो हो रहा है मुझे। मार्केट के अगले जो इंपॉर्टेंट लेवल है ना, वो है 46,600 के, ये मान के चलो या तो ये कल आने वाले हैं और आएगा ना तो झटके में आएगा, ये भी ध्यान रखना। अपसाइड के जो लेवल में बता रहा हूँ ना 46,600, ये आपको बहुत तेज़ी से मिलेगा। वो कैप्चर कर पाया आपने तो बढ़िया बात है, अगर नहीं कैप्चर कर पाया तो कोई उसमें फिर आपकी हेल्प नहीं कर पाएगा। अब हम थोड़ा सा लेवल्स की तरफ बढ़ते हैं और बताते हैं कि आपको BANK NIFTY में कल किस तरीके से करनी है प्लानिंग, सो that आप अच्छे से कर पाएँ ट्रेड। इसको हम थोड़ा सा कर देते हैं पीछे, ठीक है, क्यों थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है, तो मैं यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट लेता हूँ और समझा देता हूँ कि कल की प्लानिंग हमारी क्या होनी चाहिए और कब आपको ट्रेड नहीं करना है, ये भी आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हमें डे हाई देखने को मिला है ऑलमोस्ट 46,300 का, यानी कि ये जिसके ऊपर हम हमें करनी है प्लानिंग। अगर हम डाउन साइड की बात करें तो हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल है ये वाला, यानी कि 46,000 का इंपॉर्टेंट लेवल, बहुत ही क्रूशियल लेवल है, ये चीज़ ध्यान रखना। और एक इंपॉर्टेंट हमारे लिए लेवल है कहीं ना कहीं ये वाला ऑलमोस्ट 45,700 या फिर 45,600, ठीक है, ये रेंज मान लो आप 100 पॉइंट की, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अब हमें ये जो एरिया है ये है आपका नो ट्रेड जोन, सिंपल, यहाँ पर ट्रेड तभी बनेगी जब मैं बनवाऊंगा, अदरवाइज नहीं बनेगी, ठीक है।
हमको क्या करना है, मार्केट अगर यहीं कहीं ओपन होता है, अगर मार्केट नीचे आता है और डब्ल्यू डब्ल्यू पैटर्न के साथ ऊपर निकलता है तो आप ये टारगेट का एक स्कैल्प बनाओगे मार्केट के अंदर, और ये मॉर्निंग टाइम में होना चाहिए, ठीक है। अदरवाइज अगर हम इसके ऊपर निकलते हैं तो आप डायरेक्ट एंट्री कर सकते हो अगर हमको बड़ा मूवमेंट मिल रहा है मॉर्निंग टाइम में। बट अगर दिन में मिल रहा है तो हमें एक चाहिए एक अच्छा कैंडल, एक हल्का सा पुल बैक, उसके बाद हम जाएंगे कॉल साइड में, ठीक है। ये दो प्लानिंग हो गई, मॉर्निंग में डायरेक्ट जा सकते हो और एक बजे के बाद हमें कुछ ना कुछ प्रूफ और चाहिए जब हम अप साइड की ट्रेड लेंगे। डाउन साइड हम इसके नीचे आते हैं 46,000 के नीचे, तो हमारा पहला टारगेट है 45,900 का, दूसरा टारगेट है 45,800 का, तीसरा टारगेट है 45,700 का। यानी कि ये सारे टारगेट हमें अचीव हो सकते हैं फॉर the down side. लेकिन अपसाइड अगर हम इसके ऊपर निकलते हैं तो मार्केट इस तरीके जैसा आज गया ना ऐसा भी जा सकता है, और हो सकता है कि आपको इस तरीके का मार्केट देखने को मिल जाए। डाउन साइड में मजा आएगा अगर मार्केट ब्रेक डाउन करेगा तो, लेकिन हम कब ट्रेड करेंगे, जब हमारा मार्केट 46,000 के ऊपर जाए, 46,300 के ऊपर जाएगा। आपको क्या करना है, आपका काम क्या होना चाहिए, आपका काम होना चाहिए सीखने का, समझने का, तब जाके आप पैसा बना पाओगे मार्केट से। कौन सिखा रहा है, मैं सिखा रहा हूँ। कहाँ सिखा रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम का, ज्वाइन करिए, वहाँ से कुछ पैसा बनाइए। यहाँ पर एक और चीज़ देखने को हमें क्या मिल रही है, एक ये रेंज देखने को मिल रही है। इस रेंज को फॉलो करो, कल जैसे ही इसका ब्रेकडाउन आता है आपको बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिलेगी। इसके ऊपर निकलते हैं, हल्का रिटेस्ट होता है, आपको बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिलेगी, ठीक है। तो ये चीज़ पे भी आप लोग ध्यान रखना। तो आप जल्दी से टेलीग्राम ज्वाइन करो, थोड़ा पैसा कमाओ, मुझे ज्वाइन करो, फिर मैं आपको सिखाऊंगा। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, यहाँ से आपका पैसा बनेगा। बहुत लोगों का पैसा बनवाया है, 290 प्लस लोगों का पैसा बनवा चुका हूँ, तो आपका भी ज़रूर बनवाऊंगा। वन ऑन वन कन्वर्जेशन करता हूँ लोगों के साथ और उनको फुल सपोर्ट करता हूँ। कमेंट सेक्शन में कुछ भी पूछना चाहते हो तो मेरे से पूछ सकते हो, मैं उसका आंसर आपको करके दे दूंगा। Thank you so much, मिलते हैं निफ्टी 50 के वीडियो में।